नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूटाप चैनल जी के ट्रैक में तो दोस्तों रेलबे ग्रूप डी परिक से 11 अक्टूबर को प्रिथम पाली का एक्जाम हो चुका है तो जितने भी महत्तपुन कोस्टन पूछे गए हैं तो बेस अभी कोस्टन मैं आपके लिए इस वीडियो को जरूर देखे क्योंकि कई कोस्टन ऐसे हैं जो बार-बार पूछे आ रहे हैं तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं करें प्लीज चैनल सस्क्राइब कर लें साथ ही उसके साथ में जो बैल आ राजनीती में आने की घोस्टन की हैं तो दोस्तों दच्छन भारत के अभी नेता पूछे गए थे कि कोन है जिनोंने हाली में राजनीती में आने की घोस्टन की है तो दोस्तों उनका नाम कमल हसन है तो यह कोस्टन आज पूछा गया था तो आप इससे याद रखिए हो सकत शेके अगला कोष्ट्सन देखते हैं नीती आयोक के उपाध्यक्स कोंन है ? ऐसके यह कोष्चन नीती आयोक से कई बार कोष्चन पूछे जा चुके थी है इसलिए आप इन जो मैं कोस्टन आपको बताऊंगा इसे जरूर याद रखेगा तो नीतियायो के उपाध्यक्स पूछे गएते हैं तो राजीब कुमार नीतियायो के उपाध्यक्स हैं और नीतियायो के अध्यक्स की बात करें तो जो प्रदान मंत्री होते हैं यानि कि इस सम देखते हैं आंद्र प्रदेश के राज्येपाल कोन है तो दोस्तों आंद्र प्रदेश के राज्येपाल पूछे गई थे तो इकाड़ु सुरी निवासन लच्मी नर सिंगहन आंद्र प्रदेश के राज्येपाल है और तेलंगाने के भी राज्येपाल है तो इन दोन राज् पूचा गया था कि अंतराष्टे क्रिकेट ओफदा एर किस खिलाली को चुना गया था तो आप इसे याद रखे नेश्ट कॉस्टन देखते हैं अमीर खान को 2017 में किस फिल्म के लिए अवार्ड दिया गया था तो दोस्तों अमीर खान ने आप सभी को पता होगा जो जिस मूवी के लिए ने आवार्ड दिया गया था उसका नाम पूचा गया था तो उस मूवी का नाम है दंगल तो आप से भी जानते होगे तो आप इसे याद रखे नेश्ट कॉस्टन देखते हैं महावीर स्वामी जेन धर्म के कौन से तीर्थ कर थे तो दोस्तों जेन धर्म से एक कोस्टन पूचा गया था तो महावीर स्वामी के बारे में पूचा गया थे कि ये जेन धर्म के कौन से तीर्थ कर थे तो ये तीर्थ कर पूचा गये थे कौन से तीर्थ कर थे तो ये 24 बे तीर्थ करते महाबीर स्वामी और दोस्तों पिर्थम तीर्थ करते की बात करें तो री सब्देव इनके पिर्थम तीर्थ करते जैन धर्म के तो आप इसे जरूर याद रिखेगा अगला कोस्टन देखते हैं संजु फिल्म के निर्देशक कौन थे तो दोस्तो कापी चर्चा में रही है संजी मूवी तो इसके निर्देशक पूछा गया थे ये कोसन पहले भी आ चुका है तो राचकुमार हिरानी संजी फिल्म के डारेक्टर या निर्देशक हैं तो आप इसे जरूर याद रखेगा अगला कोसन देखते हैं बंगाल विवाजन कब हुआ था तो दोस्तो ये कोसन पूछा गया था बंगाल विवाजन किस सन में हुआ था तो 1905 ECB में बंगाल का विवाजन हुआ था तो आप इसे जरूर याद रखिएगा अगला question देखते है यजुरू बेंदर चहल किस खेल से संबन देता है दोस्तो आप से भी जानते होंगे यजुरू बेंदर चहल के बारे में ये क्रिकेट से संबन देता है तो ये question भी आज पूचा गया था तो अगला question देखते है तो दोस्तो अगला question है वर्त मान में लोकसभा अध्यक्स कोन है तो दोस्तो ये question पहले भी आ चुका है तो इसलिए मैं आप से कहता हूँ कि हमारी रोजाने की वीडियो जरूर देखे जो मैं रोज आपके लिए अपलोड करता हूँ जो तीनों shift की मैं आपके लिए वीडियो लेका आता हूँ क्योंकि अगर आपका exam आगे आने वाला है तो आपके तीन चार नंबर जरूर पक्खे हो जाएंगे तो आज भी पूछे गई थी कि लोगसभा की अध्यक्स कोन है तो सुमित्र महाजन इस समय लोगसभा की अध्यक्स है तो दोस्तो अगर बात करें कि लोगसभा की उपाध्यक्स कोन है तो M थंबी दुरे इस समय लोगसभा के उपाध्यक्स है तो आप इसे जरूर याद रखे ये very important है जब आज पूछा गया है कि अध्यक्स को होने सुमित्र माजन हो सकता है कल पूछा जाए उपाध्यक्स को होने तो M थंबू दुराई उपाध्यक्स है next question देखते है सोर दोस्तों यहाँ पर थोड़ा mistake हुआ है यहाँ पर दिया था सोल भी सत्रवी लोगसभा में यहाँ पर question में था सत्रवी लोगसभा में सत्रवी लोगसभा के election कब होंगे तो दोस्तों जो अब आने वाले election है सत्रवी लोगसभा के होंगे तो यह पूछे गई थे यह कब होंगे तो अपरेल माई 2018 में ये अलक्सन होंगे तो ये question पूछा गया था तो इस प्रकार question अभी तक नहीं आया था तो ये आज पूछा गया था तो आप इसे याद रखेगा अगला question देखते है Canera Bank के CEO कोन है तो दोस्तो Canera Bank के CEO पूछा गया थे तो राकेश सर्मा Canera Bank के CEO है तो चलिए अगला question देखते है उत्री कोरिया की राजधानी क्या है तो दोस्तो उत्री कोरिया की राजधानी पूछे गई थी आज तो उत्री कोरिया की राजधानी प्योंग योंग है लेकिन मैं आपको बता दू कल जो question पूछा गया था कल दच्छिन कोरिया की पूछे गयी थी और आज उत्री कोरिया की पूछे गयी है तो उत्री कोरिया की राजधानी प्योंग योंग है वो दच्छिन कोरिया की राजधानी की बात करें जो मैंने आपको कल भी बताई थी तो दच्छल कोरे राजधानी शिरोल है तो आप इन दोनों को जरूर याद रखेगा हो सकता है इन में से एक राजधानी और दुआरा पूछी जाए next question दखते है कुलदीप यादव किस खेल से संबन देता है तो दोस्तों जैसे कि एक question मैंने आपको पहले बताए कि तो इसकी पूरी फुल फॉर्म होती गिफ्ट की हो सकता, इसकी आगे फुल फॉर्म पूछी जाए, तो आप इसे जरूर याद रिखेगा, अगला कॉस्टन देखते हैं, एक्सेस बैंक के सियों कोन है, तो अमिताब चोधरी एक्सेस बैंक के सियों हों भी पूछे गए थे तो आप इन्याद रिखियेगा, नहीश्ट कॉस्टन देखते हैं, तो आप इसका अंसर लगा सकते थे नरेश मिस्टरा नेश्ट कोस्टन देखते हैं CNG फुल फॉर्म क्या है तो दोस्तों CNG की फुल फॉर्म पूछी गई थी तो कंप्रेजड नेचुरल गैस इसकी फूरी फुल फॉर्म होती है CNG तो आप इसे याद रखेगा अगला कोस्टन देखते हैं दोस्तों अगला कोस्टन जो पूछा आया था 286 इलेक्ट्रोनिक बिन्यास किस तथवक आया था तो जैसे कि इलेक्ट्रोनिक बिन्यास से भी एक नए एक सिप्ट में कोस्टन पूछा रहा है तो आज 286 electronic resident पूछा था तो मैं आपको काई वार बता चुका हूं जब आपको electronic बिन्यास question में दे तो आप इस सभी संक्यावे को जोड कर उसका electronic 25, की यह किस का electronic बिन्यास है तो जोड लेते हैं 28 bench 6 यहींद कोении 222 16 तो आपको तत्व बताना था किस तत्व का इलेक्टरोनी बिन्यास है तो आप इसे याद रेखिए अगला कोस्टन देखते है आधुनिक अबर्ट साणिक किसके द्वारा बनाई गई थी तो दोस्टो ये कोस्टन पूचे गई था जो संपूर पूरी आधुनिक अबर्ट साणिक है ये किसके द्वारा बनाई गई थी तो मोसले के द्वारा ये बनाई गई थी तो आप इसे जरूर याद रखेगा अगला कोस्टन है किलोरीन का द्रब्यमान संख्या कितनी होती है तो दोस्तो किलोरीन की द्रब्यमान संख्या पूचे गई थी तो मैं आपको किलोरीन की परमाणू संख्या बता जेता हूँ तो परमाणू संख्या 17 होती है और जैसे मैंने आपको पहले कई बार बताया है कि अगर द्रब्यमान संक्या पूछे तो इसका लगभग दुगना हो जाता है तो 17 दूनी 34 तो 34 तो नहीं होगी इसकी द्रब्यमान संक्या लेकिन कुछ संक्या ऐसे होती है जिनमें बन प्लस कुछ जो और जोड़ा जाता है तो इसके जो परमादू द्रभ्यवान संक्या हो जाएगी लगवक 35.5 के आसपास इसकी द्रभ्यवान संक्या होगी तो next question देखते हैं फ्यूच का तार किसका होता है दोस्तों ये question पूचा गाया था यहाँ पर थोड़ा गलत mistake होगे लिखने में यहाँ question में पूचा गाया था कि फ्यूच का तार किस चीज को रोकता है दोस्तों जो घरों में फ्यूच का तार लगा होता है यह जब ज़्याद है जो विदुद्धारा पिरवावित होती है तो उस चीज को रोक देता है फ्यूच का तार तो यह question पूचा गया था अगला question देते है मानव सरी का सबसे बड़ा अंग कौन सा है तो यह question पहले भी पूचा जा चुका है तो मानव सरी का सबसे बड़ा अंग की बात करें तो सबसे बड़ा अंग बैसे तो अगर जो अंते इस्तावी अंग होता है जो सरीर के अंदर का अंग होता है सबसे बड़ा तो वो यक्रत होता है लेकिन यहाँ पर पूछा गयाता है कि सिर्फ मानव सरीर का सबसे बड़ा अंग यहाँ पर अंताइस था भी अंग नहीं पूछा गया था तो सबसे बड़ा अंग होता है तो अच्छा होता है तो आप इस चीज को याद रेखेगा तो अगला question देखते हैं एक बटा दो MB square तो दोस्तों यह जो एक बटा दो MB square होता यह फोर्मॉला होता है गती जुर्जा का तो यहाँ से एक numerical type का question पूछा गया था तो आप इस फोर्मॉले को याद कर लिजे और जो simple numerical type के question है गती जुर्जा के आप उन्हें करने की कोशिस कीजिए next question देखते है lengthenide के तत्वों की संक्या कहां से कहां तक होती है तो दोस्तों lengthenide में जितने भी तत्व आते हैं यह पूछे गए थे कि इसमें जो तत्व आते हैं इसके अंत्रगत इनकी संक्या कहां से कहां तक है तो 58 से 70 बन के बीच में इनकी संक्या होती है lengthenide तत्वों की पर आए कि समय हुआ है